Hi friends, myself doctor Khushboo और आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। तो आज का हमारा टॉपिक है कि हमारे जो गाल के स्किन है उसमें किसी भी प्रकार का अगर White patch या फिर RedPatch या फिर ब्लैक पिगमेंटेशन हो रहा है जो कि पहले नहीं था और अब आप उसे नोटिस कर रहे हैं, तो इसे बिल्कुल भी इग्नोर ना करें। और ख़ासकर वो लोग जो लोग स्मोकिंग करते हैं या फिर टोबैको का आ, सेवन करते हैं किसी भी फॉर्म में, तो उस उन लोगों के लिए ये और भी ख़तरनाक हो सकता है। तो गाइज़, जितने भी आ, हमारे सिम्टम्स हैं और अगर आप उसे नोटिस कर पा रहे हैं तो आपको इसके लिए जो उपाय है उसके बारे में आज हम लोग बात करेंगे। तो सबसे पहला चीज़ कि अगर आप गुटखा या फिर तंबाकू अगर आप अपने होंठ के नीचे या गाल के तरफ रखते हैं, राइट या लेफ़्ट किसी भी तरफ रखते हैं, और उसमें रखने के बाद उस सतह पे अगर कॉरुगेशंस बन जाते हैं, मीन्स वहाँ के सरफेस जो है वो घुघचे हुए और मुड़े हुए अगर अपीयर हो रहे हैं और आप उसे नोटिस कर पा रहे हैं, तो ये एक मेडिकल कंडीशन है जिसको हम लोग टोबैको पॉच केराटोसिस कहते हैं। और ये इंडिकेट करता है कि आपके जो जो म्यूकोसल लेयर है उसमें नुकसान हो रहा है ड्यू टू टोबैको हैबिट, तो आपको इसे इमीडिएट छोड़ देना चाहिए सो that ये और डीपर लेयर तक ना पहुंच पाए। और जैसा कि हम जानते हैं कि अगर हम इस हैबिट को कंटिन्यू करेंगे तो इससे जो हमारे होने वाले जो नुकसान हैं वो किसी भी फॉर्म में हो सकते हैं। या तो आप इस चीज़ को क्विट, हैबिट को क्विट कर दें, या फिर अगर आप इसे इग्नोर नहीं कर सकते हैं तो आप अपने जो निकटतम डेंटिस्ट हैं उनसे जाके मिलें या फिर उनसे सलाह लें कि इसके लिए आपको क्या करना चाहिए। तो एक चीज़ तो ये हो गई कि हमें अगर कोई पैच दिखता है वाइट, रेड या पिगमेंटेड, वो अगर हमें दिखता है जो पहले नहीं था और अब वो अपीयर हुआ है, तो हमें इसे दिखाना चाहिए। और एक और चीज़ जो हमें फ़ायदा पहुंचा सकता है वो है हमारा डाइटरी इंटेक। तो जो भी हम डाइट लेंगे वो काफ़ी हेल्दी होना चाहिए। और जैसा कि हम जानते हैं फ्रूट एंड वेजिटेबल्स, तो कोई ज़रूरी नहीं है कि हम महंगे फलों का ही सेवन करें। अगर हमारे मुंह के अंदर चेंजेज हुआ है और आप इसे महसूस कर पा रहे हैं तो जो डाइटरी इंटेक है उसमें आपको थोड़ा सा जो न्यूट्रिएंट जो सोर्सेज हैं उसको लेना होगा, जैसे कि पका हुआ टमाटर हो गया, पपीता हो गया, या फिर वैसे कंटेंट जिसमें कि वो मॉलिक्यूल प्रेजेंट है जो हमारे गाल के स्किन को या हमारे जो सतह है मुंह के अंदर उसको नुकसान पहुंच चुका है और उसको वो रिपेयर करने में मदद कर सके। तो इस तरह से जो हमारा आज का वीडियो है वो इन सब चीज़ों से रिलेटेड है और उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you so much. If you like please share and subscribe.